आज मैं आपके साथ Bread Pizza की रेसिपी शेयर करूंगी जो बहुत आसान है और बहुत टेस्टी है। इसको मैंने तवे पर और गैस स्टोव पर बनाया है। अगर आपके पास अवन नहीं है तो आप भी इसको easily तवे पर बना सकते हैं। एंड ingredients जो भी मैंने इसमें यूज़ किए हैं वो सारे के सारे आपके घर में already available होंगे। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं एकता स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल Khana on Demand में। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो भी इस चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए जिससे मैं जो भी नया वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। देखते हैं रेसिपी को। इसके लिए मैंने ये कैप्सिकम लिया है, इसको इस तरीके से चॉप कर लिया है। ये टमाटो है, इसको भी इस तरीके से चॉप कर लिया है। अनियन है, इसको भी चॉप कर लिया है। चीज़ के क्यूब्स लिए हैं, इनको ग्रेट कर लेंगे। ingredients आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। इसकी जगह पे आप स्वीट कॉर्न, ऑलिव्स जो भी आप चाहें वो यूज़ कर सकते हैं इसमें। ये मैंने इसको ग्रेट कर लिया है चीज़ को। ये ब्रेड की स्लाइसेस ली हैं, ये वाइट ब्रेड है, आप चाहें तो इसकी जगह पे ब्राउन ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं। ये मेयोनीज़ है, इसके ऊपर ये स्प्रेड करेंगे इस तरीके से। ये मैंने इसको स्प्रेड कर दिया है। इसके ऊपर अभी ये टमाटो केचप है, इसको मैंने स्प्रेड कर दिया है। जो भी इंग्रेडिएंट अवेलेबल हो उनसे आप बना सकते हैं। ये अनियन है, इस तरीके से इसको भी स्प्रेड कर देंगे इसके ऊपर अच्छे से। इसी तरीके से ये चीज़ है, इसको भी स्प्रेड कर देंगे पूरी ब्रेड के ऊपर। थोड़ा चीज़ अभी डालेंगे, थोड़ा बाद में डालेंगे। ये कैप्सिकम है, इसको भी स्प्रेड कर दिया है मैंने। अच्छे से पूरी ब्रेड के ऊपर करना है। इसके बाद में ये टमेटोज़ हैं, इसको भी स्प्रेड कर देंगे इसी तरीके से। बहुत जल्दी बन जाता है और कोई बहुत ज़्यादा एफर्ट भी नहीं लगाने पड़ते हैं। ये थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट है, थोड़ा सा चाट मसाला, इसके बाद में ये ऊपर से चीज़ है, इसको भी स्प्रेड कर देंगे। एंड ये तवे पे मैंने थोड़ा सा बटर स्प्रेड किया है, उसके बाद में ये रख देंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे, हाई फ्लेम नहीं करेंगे, नहीं तो ब्रेड नीचे से जल जाएगी। इस तरीके से मैंने रख दिया है और इसके ऊपर चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो स्प्रिंकल कर देंगे इस तरीके से। और इसी तरीके से लो फ्लेम पे इसको सिकने देंगे। इसी तरीके से आप भी बना सकते हैं, बहुत इजी है। ये थोड़ा थोड़ा इसको बीच बीच में इस तरीके से चलाते रहेंगे जिससे कि ब्रेड जले नहीं। ये देखिए चीज़ मेल्ट हो चुका है, मैंने इसको निकाल लिया है। इसी तरीके से ये बन चुका है। लीजिए आपका Bread Pizza बन के तैयार है। बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत टेस्टी होता है। बहुत ज़्यादा आपको एफर्ट भी नहीं लगाने पड़ते। जब भी आपका खाने का मन कर रहा है आप बहुत जल्दी इसको बना के खा सकते हैं, अपने बच्चों को दे सकते हैं, कोई आ जाता है उसको सर्व कर सकते हैं। बहुत within five to ten minute में आप इसको बना के दे सकते हैं किसी को भी। I hope आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। So please do subscribe my channel. Thank you.